एनटीपीसी और ग्रुप डी के छात्र लगातार आंदोलन कर रहे हैं और ये काफी हिंसक हो गया है और इसमें अब राजनीति भी जमकर हो रही है। आरजेडी लगातार अब सरकार पक्ष को घेरने में लग गई है। आरजेडी के Twitter हैंडल से कई तरह के वीडियो ट्वीट किए जा रहे हैं, जहां पर साफ तौर पे देखा जा रहा है कि कैसे छात्रों को पुलिस हॉस्टल में घुसकर उन्हें निकाल रही है, उनके दरवाजे को लात मारकर तोड़ने की कोशिश कर रही है और जो भी पकड़ा रहा है उसे काफी बेदर्दी से पीट रही है। और इसको लेकर अब Tejpratap Yadav ने अपने Twitter हैंडल से ट्वीट किया है और सरकार को घेरा है। वो लिखते हैं, तस्वीरें कश्मीर से नहीं पटना से है और ये आतंकवादी नहीं, RRBNTPC के अभ्यर्थियों पर बर्बरता हो रही है। याद रहे कि बिहार में डबल इंजन वाली सरकार है और बिहार के मुखिया अपने आप को शासन बाबू कहते फिरते हैं, आ थू। तो Tejpratap Yadav ने अपने Twitter हैंडल पे सरकार को घेरने की कोशिश की है और ये बताया कि जो छात्र आंदोलन कर रहे हैं वो कोई आतंकवादी नहीं है, बल्कि अपने हक की लड़ाई लड़ रहे हैं। इसको लेकर अब राज-, लगातार राजनीति तेज हो रही है। पप्पू यादव ने भी बाकायदा आज रेलवे बोर्ड के बड़े अधिकारियों से बात की और फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर ये बताया कि कुछ कंफ्यूजन जो है वो छात्रों और रेलवे बोर्ड के बीच हुआ था। रेलवे बोर्ड ने बाकायदा इस वक्त जो है दोनों एग्जाम को कैंसिल कर दिया है, पांच लोगों की एक कमेटी बनाई है और अब जो है छात्र अपना सुझाव दे सकते हैं। लेकिन एक और बात कही, उन्होंने कहा कि जिन भी लोगों पर, छात्रों पर एफआईआर हुई है, रेलवे बोर्ड इसको देखिए, क्योंकि बत-, बता दें कि रेलवे बोर्ड ने बाकायदा एक नोटिस जारी किया और ये कहा कि जो लोग भी इस आंदोलन में शामिल हैं, जिन्होंने, अ, जो है आगजनी का काम किया है, अ, गहराई से इसकी तहकीकात की जाएगी और फिर आजीवन इन लोगों को सरकारी नौकरी, रेलवे में नौकरी करने का मौका नहीं मिलेगा। पप्पू यादव ने साफ तौर पे कहा इसके लिए रेलवे बोर्ड विचार करे, उन तमाम लोगों पर एफआईआर दर्ज जो किया गया है उसे वापस लिया जाना चाहिए। आपको बता दें कि इस आंदोलन से पहले भी छात्र कई बार Twitter पर जंग छेड़ चुके थे, लाखों लोगों ने ट्वीट किया था, लेकिन सरकार को इससे कोई फर्क नहीं पड़ा, रेलवे बोर्ड के अधिकारियों को कोई फर्क नहीं पड़ा और जब छात्रों का आपा खोया तो फिर ये एक आंदोलन में बदल चुका है। हालांकि आज के बारे में लगातार जो, अ, शिक्षक लोग हैं वो मना कर रहे थे और कह रहे थे कि आज छब्बीस जनवरी का दिन है, कोई भी छात्र आंदोलन नहीं करें और हिंसा तो कतई नहीं होनी चाहिए, हिंसा से आंदोलन कमजोर होगा, लोगों की कम सहानुभूति मिलेगी। जो छात्र हैं वो बिना हि-, किसी हिंसा किए हुए अपनी बात को रखें और बाकायदा अब जो है रेलवे बोर्ड जो है वो झुक चुकी है और बाकायदा ये साफ कर दिया गया है कि अब जो है दोनों एग्जामिनेशन, चाहे वो ग्रुप डी का हो या एनटीपीसी का हो, वो एग्जाम नहीं होगा। एक कमेटी बना दी गई है, पांच लोगों की कमेटी, पांच लोग इसमें शामिल हैं और अब इसमें ये अधिकारी जो है बाकायदा छात्रों से फीडबैक लेंगे क्या-क्या सुधार इसमें की जानी है और बाकायदा जो फीडबैक लगातार छात्रों की तरफ से दिया जा रहा था कि फला फला इसमें दिक्कतें हैं, उसको सुलझाने की कोशिश की जाएगी। तो साफ तौर पे इस मसले को लेकर अब राजनीति तेज हो गई है। आरजेडी ने सत्ता पक्ष पर हमला करना शुरू कर दिया है। Tejpratap Yadav हो या पप्पू यादव हो, लगातार अपने ट्वीट के जरिए, अपने बयानों के जरिए सरकार को घेर रहे हैं। तो अब देखने वाली बात होगी कि इसको लेकर क्या कुछ और बयानबाजियां होती हैं, सत्ता पक्ष की तरफ से क्या कुछ बयान आता है। हमारी नजरें जो हैं इन खबरों पर बनी रहेगी। आप देखते रहे Janta Junction. बहुत बहुत धन्यवाद।